अगिनवीर के लिए जिन अभ्ध्यारतियों ने आक्रोष जारी किया अगिनिपत्थियोजना के अंतरगत की सारे सात्रा से इकीस साल जो एज रखी गई थी उसमें आपके आक्रोष के बाद बिहार में, उत्तरपदेश में, मर्धपदेश में, हरियाना में, पंजाब में जो अभ्यारतियों की एज ओवर हो गई थी, उनको भी लाग मिल जाएगा इस योजना के अंतरगत, यह योजना कांट्रेक्ट बेसिस पर जो आपको रखेगी, जिसमें ग्यारा लाग कुछ हजार रुप्या आपको चार साल के बाद, जब सेवा निवरत किया जाएगा, तो मि इसपर्ष्ट कर दिया है कि जितने अभ्यारति सेना से लौट कर आएंगे चार साल बाद, उन्हें हम नौकरी देने के लिए कटिबद्ध है, मेरे समझ से उत्तरप देश से या जो बच्चे हर्याना से या अन्य राद भी कहीं से हो, छियाले हजार वेकेंसी जो निकलेगी अगले दो दिनों में इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, थलसेना अध्यच मनोज, मुकुंद, नर्वाने जो पूर्व में थे, उन्होंने भी इसका समर्थन किया है इस योजना का, और जो प्रजन टाइम में मनोज पांटे हैं, उन्होंने भी इस बात नोसेना में भरती किया जाने हैं, इसमें बिलकुल भी आप परिसान न होएगा, कि हमारे साथ गलत हो रहा है, जब राज सरकारे कह रही हैं कि हम राज में आपको आरच्छन देंगे, यदि आप में जो जजबा और जूनों है देश सेवा करने का एक आप में जजबा है, कि हमें देश सेवा करनी है, तो बात खतम हो गई, सेलरी कम मिल लही जादा वो बात की बात है, और रही बात सेलरी घटने बढ़ने की ये न्यूपती के बाद भी घट बढ़ती रहती हैं, आपको जैसे आयो सेवा बढ़ा कर तेज कर दी गई है, तो मेरा ये मानना है कि जो 100% लोग भरती किये जाएंगे, उसमें सेना एक खाका बना के दे रही कि 25% लोगों को हम पर्मनेंट कर लेंगे, मतलब जो आपको जो कांटेक्ट बेसिस पर रखा जा रहा है, कांटेक्ट बेसिस पर नहीं रखा जा रहा है, आपको पहले सुरू में प्राइवेट किया जाए है, सेना अपने सुविधान उसार घटाती बढ़ाती रहती है, क्योंकि रेटाइट जनरल जेजे सिंग जी ने भी बात कही है, कि जो संख्या 25% रखी गई है, ये 30% भी हो सकती है, 35% भी हो सकती है, तो इसमें कोई घबराने की बात तो है ही नहीं, युआ एकदम निश्च करने का जजबा है, आप देश सेवा करना चाहते हैं, और वेल डिस्प्लिंड हो करके आप वहां से लटेंगे, भाई, चार साल आपने सर्विस कर ली, उतर देश से हैं, हर्याना से हैं, ये किसी भी राज से हैं, वहां से आप लटे, बिहार से हैं, या बिहार वाले जादा करशित हुएं तो वो भी जानने कि आप किसी भी राज से हैं जब आप लोटेंगे तो आप वेल डिस्पिरिंड कंडिडेट होंगे और आपको राज में पुलिस भरती में राज की समूगा भरतियों में यहां तक की उत्तब्रेस में PCS तक की भरती में आपको आरच्छन देन जिरा सबसे पहले आये थे कि हम सारे अब ध्यारतियों को रखेंगे तो परेसान न होगेगा यह जीवन ही अग्निपखः अग्नीपथ है तो संगर्स बराबर बना रहता है दूसरी बात यदि आप 18 साल में cm supplement ht होते हैं, 21 साल में नीजण साल में नीजण तो आप दिक्कत की बात नहीं लेकिन अगर आपने सेना में ही बहुत अच्छा प्रदसन किया तो आप उस 25 प्रस्ट सैनिक में भी आ रहे हैं जो कि एक बहुतर सैनिक बन रहा है तो देखें किसी के अफवाहों में आए यदि आप मालीज अफवाह में आते भी तो कोई दिक्कत की बा नवकरी भी नहीं कर पाएंगे जब हमारा भविस ही खत्रे में होगा और ये गलत भी है जो सरकार का रही लेकिन सरकार ने जो कुछ किया है मेरी समझे हो सोंच समझ के किया है सेना के अधिकारियों ने इस पर नेनने लिया होगा उसके बाद ऐसा किया है जैसा हम न्यू चै राज की तरफ से कैंदर के साइनिक होने के पूरे लाफ मे लेंगे तथा यहां से रिटायर होने के बाद केंदर और राज की सर्विसों में उसे लाफ भी दिया जाएगा इसको लेकर कि प्रयास बराबर जारी हैं वारताये चल रही है और जाहिस ही बात है कोई अपने के साथ थोड़ा खिलवार हो रहा है चाल साथ बाद उसे निकाल देंगे फिर हो क्या करेगा यहां पर एक थोड़ा धहिरज रखना है ऐसे सारे बच्चे नहीं होते जिने नौकरी मिली ही जाती है कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो प्राइविट सेक्टर में रह जाते हैं और हमारे देश में गरीबों की संख्याद ही के आप ट्रेन जला देते हैं आप सरकारी बसें जला देते हैं आप रोड पे उत्पात करते हैं कोई गरीब चोटिल हो जाता है या किसी बच्चे के लाथी लग जाती है आज हमने नियूज पेपर में पढ़ा तो पता चला कि एक बच्चे की मौथ भी हो गई इसमें देखे किसी के घर का दीपक बुझना थोड़ा गलत होता है आक रोसित नहोएगा आप विरोध करिएगा आप गांधी के देश में रहते हैं तो आप गांधी के टर्म से विरोध करिएगा आप सांध्पूर धरना करिएगा आप सोसल मी आचना नहीं अमरण होगा, जीवन जया की मरण होगा, वो बात की बात है, आप स्वस्थ रहें, मस्थ रहें, तैयारी करते रहें, पढ़ते रहें, आपका सेलेक्शन जरूर होगा, लेकिन आप रोसित हो करके आपने ट्रेन फोग दी, आप पे देशद्रों का मुगदमा जाती है, तो मैं आसा करता हूँ, कि आप पढ़े लिखे विद्वान वेक्ति हैं, नहीं हैं, तो भी आप में जो ज़जबा और जो वेक्ति सेना में जाना चाहता है, उसको राष्ट से प्रेम है, राष्ट की वस्तों से प्रेम है, वो वेक्ति ऐसा करेगा नहीं, आसा करत तो वेरी गुड है आप फार्म भरिएगा जाईएगा और वहां अच्छा प्रतस्त करते हुए पचीस प्रतस्त में आ जाईएगा पर्मानेंट हो जाएगे अगर नहीं आ पाते हैं तो फिर आप चाह साथ बार वापस चले आएंगे क्योंकि सेवा का उसर मा सब को नहीं डेती ये बड़ी पुरानी बात है जिसमें आपने देखा होगा रिजिमेंट की भरती होती है बलड गुरूप की भरती होती है बच्चे दोड़ने जाते हैं दो दो सिकंड से रह जाते हैं लेकिन सभी को सेवा का उसर नहीं मिलता जिसके उसर में लहा है वो जाए सेना में सेवा करें और अच्छा प्रजशन करते हैं 25% में पर्मानिन्ट हो जाए जो नहीं उस लायत था वो चार साल बाद वापस आ जाए तो मेरी समझ से आपाकरोसित नहों और सहस्ता से काम लें जरूरी नहीं है कि आप परिसान हों आप सावजने चीज़ों की बरबादी करें यह थोड़ा गलत है इस रख किसी बच्छे के ज़्यादा गंभे चोट लग सकती है बिरोज करना है बिलकुल करिए सोसल मेडिया से कर करने पर बैठ जाईए सांतिपूर्ण धंग-धंग से ग्यापन सौपिये का SDM-DM को आपकी हर बात सुनी जाएगी बिलकुल सुनी जाएगी लेकिन सावजने चीजों की बरबादी करना थोड़ा उचित नहीं रहता तो यह रही बात और जो लोग तयारी कर रहे हैं वो भ एगनसी आती है तो आप अपना फिजिकल और रिटेन तयार रखिए और बस सेरक्षन लीजिए और माभरती के चानों में अपनी सिवा दीजिए और एक सुनहरा जीवन जीने के साथ साथ उन चार सालों में ही यह आप वापस लोड़ते हैं तो वहाँ से जब आप वापस आ तो आप जब विदम युवा रहेंगे युवा में ही वापस आ जाएंगे यहां कहीं बैंक में हो गए पुलिस में हो गए एससी में हो गए रेल वेम हो गए तो आप इस देश के लिए एक मजबूत कड़ी बनेंगे तो भरसान न होईएगा यह जीवन है संघर्स है आपके पुवाल के तरह छिप नहीं सकता वो धुवा और आग पैदा ही कर देगा यदि आप में है आग तो आपकी आपको सेना का कोई अधिकारी दबा नहीं सकता कोई मंत्री का निर्णे दबा नहीं सकता परेशान न होईएगा ठीक है अपने पट पर चलते रहिएगा और बिलक पाने जी और जनरल मनुझ पाने जी जो हमने इस्टेटमेंट्स पढ़े उनसे हमें यह लगा कि सायद उन लोगों के सरीर पर भी चीता ड्रस है उन लोगों ने भी देश में सेवा की है उन देश लोगों के कंधे पर भी तरवारे रही है उन लोगों के हाथों में भी संग अधिक योग्य होंगे हम आपसे ज्यादा जानकार होंगे स्ट्राइटिक फिल्ड में और। जहीँ बात है उनकी स्ट्रेटिक थाठ्ट। उनके इंटरनेसनल थाठ्ट उनके नेसनल सीक्योर्टि थाठ्ट। हमसे आपसे आक Personality होंगे। तो उन्होंने जब कहा है और आगरह किया है कि आप साजरिक चीजों को बरबाद न करें और युवाओं का भविस से बिलकुल बरबाद नहीं होगा इस बात का स्वासन दिया है तो मेरी समझ से हर युवा प्रतियोगी अभ्याति जो सेना की तैयरी कर रहा है उसके मन में भी सेना के लिए सम्मान है उसके मन में भी देश के लिए सम्मान है तो वो कभी अंडिस्प्लेंड नहीं होगा वो अंडिस्प्लेंड आगमी सेना में नहीं जा सकता है रेलवे में जा सकता है सिच्छग बन सकता है आपको सेना में जाना है तो आपको देश के पर सम्मान हद पहलू पर रखना है सरकार की हर बात को मानना है सेना अधिकारी की हर बात को मानना है तो आक्रोशित नहीं होंगे और साज़न चीजों की आप परवादी नहीं करेंगे इसी के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जय हिंद